Next question. Uh, question says a network of four capacitors of capacity equal to C1 is equal to C, C2 is equal to 2C, C3 is equal to 3C and C4 is equal to 4C are connected to a battery as shown in the figure. सवाल ये the ratio of charges on C2 and C4 will be, C2 और C4 के ऊपर जो चार्जेस स्टोर होंगे उनका रेशो क्या होएगा। नाउ अच्छा सवाल है, मुश्किल नहीं है पर अच्छा सवाल है। कॉम्बिनेशन अगर हम देखेंगे तो कुछ इस प्रकार बनाया हुआ है कि कैपेसिटर, दूसरा कैपेसिटर, तीसरा कैपेसिटर और यहाँ पे चौथा। ये आपने कैपेसिटर्स ऐसे लिए, सो ये आपका C1, C2, C3 और C1 की वैल्यू C, इसकी वैल्यू 2C, इसकी वैल्यू 3C और ये वाला आपका 4C, और इनको हमने एक battery से कनेक्ट कर दिया है। राइट। अब हमारा सवाल ये है कि जो आपका चार्ज इसके ऊपर और चार्ज इसके ऊपर जो स्टोर होएगा उनका दोनों का रेशो हमने बताना है। नाउ ऊपर वाली ब्रांच को अगर हम कंसिडर करें तो ऊपर वाली ब्रांच का सी इक्वलेंट डैश लिख लेते हैं उसको, वो आएगा इन तीनों ब्रांच का इक्वलेंट। उसको निकालने के लिए हम कर सकते हैं one by C dash equivalent will be equal to one by C plus one by two C plus one by three C, because ये तीनों आपके सीरीज़ में है। ऑलराइट, इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम बन जाएगा इसका सिक्स सी और यहाँ पे आ जाएगा सिक्स प्लस यहाँ पे सिक्स प्लस थ्री प्लस टू, तो छः तीन और ये हो गया इलेवन बाई सिक्स सी, यानी कि आपका सी इक्वलेंट ऊपर वाली ब्रांच का जो बना वो हो गया सिक्स बाई इलेवन सी। ये आपका ऊपर वाली ब्रांच का इक्वलेंट हो गया। नाउ इस वी वोल्ट से जितना भी आपका चार्ज आएगा वो चार्ज आके जो आपका स्टोर होएगा हम कह सकते हैं Q is equal to C V। तो इसके ऊपर जो चार्ज आपका स्टोर होएगा उसको आप लिख सकते हैं Q इसके ऊपर स्टोर होएगा वो फोर सी इंटू वी, और यहाँ पे जो चार्ज स्टोर होएगा Q इन तीनों के ऊपर अलग अलग उस पर जो चार्ज स्टोर होएगा वो होएगा six by eleven C V. Now इसके ऊपर जो चार्ज स्टोर हुआ वो हुआ six by eleven C V, इसके ऊपर हुआ four by four C V. तो इनका अगर हमें रेशो लेना है कि charge on two divide by charge on four, that will be equal to इसका ratio six by eleven C V divided by ये charge four C V. So C V C V cancel हो जाएगा, एक टू भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ गया three by twenty two. Three by twenty two आपका दोनों के चार्ज का रेशो होएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि option number B three by twenty two would be the right answer.